कॉंग्रेस, इन दिनों काफी बाते हो रही ही जाती की फिर से एक बार, क्यों जरूत पड़ गी उनको मैं तो नहीं जानता हूँ, लेकिन अगर उनको जरूत पड़ी है तो पहले ज़रा अपने गरीबान में जहांके, उनको पता चले का क्या किया है, दलीत, पिछडे और और मैं तो कभी कभी सोचता हूँ, अगर बाबा साम न होते न, तो शायद के ऐसी एस्ट्री को आरक्षन मिलता के नहीं मिलता, ये भी मेरे मन में सवाब होता हूँ, आधन ये सवाब देजी, और मैं ये कह रहा हूँ, इसके पीछे मेरे पास प्रमाण, इनकी सोच आज से नहीं, उस समय से ऐसी है, मेरे पास प्रमाण, और मैं प्रमाण के सिवाए में यहाँ, कहने के लिए नहीं आया, अगर समय उती थी, और जब बाते महां से उठी है, तो फिर तायारी रखनी चाहिए, उनको मेरा परिच्च्छ तो हो चुका है, दस साल हो एक बार, और मैं हादरपुरवक नहरूजी को इन दिनों जादा याद करता हूँ, क्योंकि हमारे साथियों के अपेक्शन है ती जड़ा, उनको तो बोलो कुछ तो बोलो आख रहे, अब देखे, एक बार, नहरूजी ने चिठी लिखी थी, और ये चिठी मुख्यमंत्रियों को लिखी थी, मैं उसका अनुवाद पढ़ रहा हूँ, उन्होंने लिखा था, ये देश के प्रधान मंत्री, पंडित नहरूजी द्वारा, उस समय के देश के मुख्यमंत्रियों को लिखी गई चिठी ह on record है मैं अनुवाद पढ़ता हूँ मैं किसी भी आरक्षन को पसंद नहीं करता और खास कर नौकरी में आरक्षन तो कता ही नहीं मैं ऐसे किसी भी कदम के खिलाब हूँ जो अकुशलता को बढ़ावा दे जो दोयम दर्जे की तरफ ले जाए ये पंडित नहरु ने मुख्यमंत्रियों को लिखी हुई चिट्टी है और तब जाकर के मैं कहता हूँ ये जन्मजात इसके विरोदी है नहरु जी कहते थे नहरु जी कहते थे अगर स्थी स्थी ओबीसी को नौकरियों में आरक्षन मिला तो सरकारी काम का स्थर गिर जाएगा और आज जो आख़ी गिनाते हैं कि इतने यहाँ है इतने यहाँ है उसका मूल यहाँ क्योंकि उस समय उन्होंने रोक दिया था रिकूट्मेंटी मत करो अगर उस समय सरकार में भरती हुई होती और वो प्रमोशन करते करते आगे बढ़ते आज यहाँ पर बहुते हम से जुड़े रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकोन को दबाए